नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTET 1 पे। मैं हूं अमृता और आज इस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो है TGT biology का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक fungi. और fungi के अंतर्गत आज हम जिस स्पीशीज़ के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है saccharomyces. Saccharomyces जिसे आम बोलचाल की भाषा में हम बेकर्स एजेंट या फिर yeast के नाम से जानते हैं। Yeast जिसका बहुत ही ज़्यादा बड़ा योगदान होता है बेकिंग इंडस्ट्रीज़ में, जहाँ पर कुकीज़, केक्स और पेस्ट्रीज़ बनाने के लिए yeast का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं yeast के रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स के बारे में और बेसिकली आज हम बात करेंगे types of reproduction in saccharomyces. इसके पहले जो पार्ट वन की वीडियो थी उसमें हमने बात करा था वेजिटेटिव स्ट्रक्चर ऑफ yeast या फिर saccharomyces के बारे में, और जहाँ पर हमने काफ़ी डिटेल में पढ़ा था yeast का स्ट्रक्चर, और जहाँ पर हमने एक स्पेसिफिक जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म दिया जाता है न्यू वैक्यूलेटेड न्यूक्लियस, उसके बारे में हमने बात करी थी और किसने दिया था ये टर्म और क्या होता है वैक्यूलेटेड न्यूक्लियस। तो अगर अब तक आपने हमारा चैनल नहीं देखा है और हमारे वीडियो को आपने मतलब प्रीवियस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी आगे का जो रिप्रोडक्शन का कॉन्सेप्ट है उसे समझने के लिए। तो दोस्तों अगर आपने अगर आप भी हमारे साथ मिल करके TGT biology की अकॉर्डिंग टू सिलेबस तैयारी करना चाहते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel target at one. और अगर आप हमारे साथ टेलीग्राम के माध्यम से अटैच होना चाहते हैं, पीडीएफ, स्टडी मटेरियल और क्वेश्चन एंड अटेंड करना चाहते हैं तो ज़रूर जुड़े हमारे telegram channel के साथ में टारगेट TGT PGT biology, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये थी जनरल इन्फॉर्मेशन आप सभी दोस्तों के लिए। चले बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। तो दोस्तों जो रिप्रोडक्शन होता है saccharomyces में वो तीन टाइप्स का देखा जाता है। पहला होता है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, दूसरा होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और तीसरा जो है वो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो यहाँ पर दोस्तों बेसिकली जो डिफरेंस होता है, बहुत सारे बच्चों को डाउट रहता है कि what is the difference between vegetative, sexual और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो दोस्तों यहाँ पे जो टर्म है, सबसे पहले हम बात करेंगे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के बारे में। तो दोस्तों ये जो टर्म है यहाँ पे वेजिटेटिव, ये तब देखा जाता है, ये बेसिकली तब होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म, बेसिकली हम यहाँ पे saccharomyces की बात नहीं कर रहे हैं, कोई भी स्पीशीज़, चाहे वो एल्गी हो या फिर fungi हो, कोई भी, ठीक है, ये वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन तब देखने को मिलता है जब जो ऑर्गेनिज्म है उसके आसपास फेवरेबल कंडीशन होती है, ठीक है। इन केस अगर फेवरेबल कंडीशन नहीं होती तो वहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखी जाती है, ठीक है। और ये जो टर्म है वेजिटेटिव, इसका मतलब होता है कि जब कोई भी प्लांट अपनी मेन बॉडी से डिटैच होकर या उसका छोटा सा पोर्शन या फिर प्लांट का छोटा सा पार्ट जब मेन जो मेन जो मदर सेल है या मदर बॉडी है उससे डिटैच होकर के, मेन प्लांट बॉडी से डिटैच होकर के टूट कर अगर गिर जाता है या अटैच होकर एक डिटैच होकर एक बड़े से सेम ऑर्गेनिज्म के रूप में डेवलप करता है, तो ये जो रिप्रोडक्शन होता है that is called vegetative reproduction. चलिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं। तो ऐसा रिप्रोडक्शन जिसके अंदर गैमेट्स इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, तो ऐसा क्या स्पेशल है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में भी ये तो नहीं देखा जाता, तो दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है? तो दोस्तों यहाँ जो बात है डिफरेंस की, तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है ये होता है with in the plant body, लेकिन वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का जो जर्मिनेशन होता है तो वो होता है out of the plant body, ठीक है। तो ये है बेसिक डिफरेंस। अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बातें करी जाए तो जहाँ पर दो अपोजिट गैमेट्स का इन्वॉल्वमेंट होता है for the process of reproduction, तो ये कहलाता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो दोस्तों ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट था ये सभी भी आपके लिए जानना बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि ये भी आपकी सिलेबस का एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा होता है, ठीक है। चलिए, तो हमने जनरल सी बात करी थी बेसिक, जिन लोगों को डाउट क्लियर नहीं था उनके लिए अगर आपको पता है तो आप वीडियो को स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इन saccharomyces. तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है saccharomyces में दो तरीके से, पहला है फिजन प्रोसेस और दूसरा है बडिंग, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट जो टर्म्स है ये भी आपको इसके अंदर ध्यान रखना है कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो होता है saccharomyces में या फिर yeast में, वो होता है फिजन या फिर बडिंग के द्वारा, ठीक है। तो चलिए पहले टर्म को देखते हैं। पहला है फिजन। तो फिजन कैसे होता है रिप्रोडक्शन? तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले टर्म के बारे में जो है फिजन। तो saccharomyces के केस में फिजन कैसे होता है, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जानें कि फिजन यहाँ जो टर्म है उसका मतलब क्या होता है। तो फिजन मीन्स होता है किसी भी चीज़ का दो भागों में टूटना। तो saccharomyces के केस में टूटना या फिर ब्रेकिंग या फिर ब्रेकेज का जो टर्म है या फ्रेगमेंटेशन का टर्म है, ये सिमिलर टर्म्स है जो यहाँ पे आप देख सकते हैं। हालांकि जो मैकेनिज्म है सब में डिफरेंस मिलता है, लेकिन इंग्लिश के टर्म में अगर आप देखें तो फ्रेगमेंटेशन, सेगमेंटेशन, ये जो टाइप्स है ना, ये आप एक ही प्लेस के लिए यूज़ कर सकते हैं, दैट इज़ फिजन, ठीक है। तो चलिए प्रोसेस को थोड़ा कॉम्प्लेक्स वे में समझते हैं, ठीक है। आपने अगर टेंथ ट्वेल्थ की क्लासेस में देखा होगा biology की, तो ये जो टर्म है इनका जो मैकेनिज्म है वो बिल्कुल उनसे सिमिलर है, ठीक है। तो चलिए पहले देखते हैं इमेज। ये इमेज आपको हेल्प करेगी जो फिजन का प्रोसेस है उसको थोड़ा सा क्लियरली समझने में। तो यहाँ पर अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं जो मदर सेल है, मदर सेल के अंदर एक न्यूक्लियस है और वैक्यूल है, ठीक है। सेकेंड इमेज में आप देख रहे हैं कि जो मदर सेल है वो कॉन्स्ट्रिक्ट करती है विद इन सेंट्रल एरिया, और उसके बाद आप थर्ड इमेज में देखते हैं कि जो सेल वॉल है वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड हो जाती है, और फोर्थ सेक्शन में आप देख रहे हैं कि सेल जो दो डॉटर न्यूक्लियस, सॉरी, दो डॉटर सेल्स में इक्वली डिवाइड हो जाती है, और यहाँ जो जो दो, दो डॉटर सेल्स होती हैं they are identical in shape and size, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। चलिए मैकेनिज्म को थोड़ा सा क्लियरली समझते हैं कि फिजन का जो प्रोसेस होता है, ठीक है।
ये जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है उसका फर्स्ट पार्ट है फिजन, यानी इस तरीके से saccharomyces जो है yeast है वो किस तरीके से डुप्लीकेट करता है या आप कह सकते हैं एक और यंग वंस को जन्म देता है। तो फिजन प्रोसेस में क्या होता है दोस्तों कि सबसे पहले सेल जो होती है वो सेंट्रल एरिया से कॉन्स्ट्रिक्ट करना, सिकुड़ सिकुड़ना शुरू कर देती है बीच से बिल्कुल, ठीक है। और यहाँ पे जो दोनों प्रोसेस है, यानी कि दोनों प्रोसेस यहाँ पे दो एक, एक ही साथ पाए जाते हैं, एक ही साथ होते भी हैं, यानी कि सेल वॉल का बीच से सिकुड़ना पहला प्रोसेस, ठीक है। और दूसरा होता है न्यूक्लियस का माइटोटिक डिवीजन। तो यहाँ पर अपनी स्क्रीन पे जो आपने इमेज में देखा था वो चीज़ें यहाँ पर भी आप पढ़ सकते हैं, यानी कि जो न्यूक्लियस है वो माइटोटिकली डिवाइड होना स्टार्ट हो जाता है और कुछ स्टेप के बाद क्या होता है कि जो न्यूक्लियस है वो दोनों हाफ जो जो डॉटर सेल्स है उनमें इक्वली डिवाइड हो जाता है, ठीक है। बहुत से सिंपल सा प्रोसेस है, कोई यहाँ कॉम्प्लेक्स इशू नहीं है कि सेल है जो पहले बीच से कॉन्स्ट्रक्ट करना स्टार्ट हो जाती है और उसके बाद सेल वॉल जो है वो बीच में यहाँ पे डबल लेयर्ड हो जाती है और यही जो जो सेल वॉल बीच में डबल लेयर्ड है यहीं से सेल दो पार्ट्स में ब्रेक करना ब्रेक कर जाती है और यहाँ से दो आइडेंटिकल saccharomyces बन जाते हैं। तो यही जो प्रोसेस होता है ये कहलाता है फिजन, ठीक है, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। चलिए दूसरा प्रोसेस देखते हैं। दूसरा है बडिंग का प्रोसेस। तो बडिंग जो होता है प्रोसेस, बेसिकली हमने बात करी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की दोस्तों, तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन हमेशा फेवरेबल कंडीशन में ही देखा जाता है, चाहे हमने फिजन की बात की हो या फिर बडिंग की। तो बडिंग के केस में भी बडिंग तभी होती है, बडिंग का प्रोसेस तभी प्रोसीड होता है जब जो कंडीशंस होती हैं फेवरेबल कंडीशन होती हैं आसपास किसी सेल के। तो यहाँ जो प्रोटोप्लाज्म होता है वेजिटेटिव सेल का, ठीक है, देखिए प्रोसेस कैसे आगे बढ़ता है। तो यहाँ जो सबसे पहला प्रोसेस होता है वो ये होता है बडिंग में कि जो वेजिटेटिव सेल का जो प्रोटोप्लाज्म होता है वो स्वेल करना स्टार्ट कर देता है, यानी कि फूलना स्टार्ट कर देता है। कुछ समय के बाद वहाँ पर एक छोटा सा बड बन जाता है, यानी कि ये जो बड होता है वो आइडेंटिकल होता है मदर सेल की तरह, ठीक है। दूसरी चीज़ कि जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर माइटोटिक डिवीजन स्टार्ट हो जाते हैं, यानी बडिंग अभी यहाँ पे बिल्कुल जस्ट छोटा सा बड आया और यहाँ जो न्यूक्लियस है इसके अंदर माइटोटिक डिवीजन स्टार्ट हो गई। आपको ध्यान देना है कि फिजन के केस में भी माइटोटिक डिवीजन ही हो रही थी और बडिंग के केस में भी माइटोटिक डिवीजन ही हो रही है। तो यहाँ पे आखिर ज़रूरत क्या है माइटोटिक डिवीजन की? तो दोस्तों माइटोटिक डिवीजन जो है यानी माइटोसिस के बाद जो क्रोमोसोम्स है वो सिमिलर ही नंबर, सिमिलर इन नंबर रहते हैं, चाहे वो जो डॉटर सेल से क्यों ना हो। यानी कि यहाँ अगर टू एन टाइप का क्रोमोसोम्स यहाँ पे पाया जा रहा है तो यहाँ डॉटर सेल के अंदर भी टू एन टाइप का ही क्रोमोसोम पाया जाएगा, ठीक है। तो ये जो होता है इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है माइटोसिस और मियोसिस का, ठीक है। मियोसिस के केस में क्या होता है कि अगर मदर सेल के पास टू एन क्रोमोसोम्स है, ठीक है, तो डॉटर डॉटर सेल जब यहाँ से डेवलप होती है तो उसके पास एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स बच जाते हैं, ठीक है। हालाँकि जो स्ट्रक्चर होता है वो सेम होता है, लेकिन क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो हाफ इन नंबर रह जाते हैं मियोसिस के केस में, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे देखते हैं। आगे क्या होता है कि after out of the two nuclei, यानी पे, यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि माइटोटिक डिवीजन के बाद जब किसी भी सेल के अंदर, यानी saccharomyces, saccharomyces की जो सेल होती है उसके अंदर, उसके न्यूक्लियस के अंदर जब माइटोटिक डिवीजन स्टार्ट हो जाता है तो इनमें से जो एक न्यूक्लियस होता है वो बड के पास चला जाता है और जो दूसरा न्यूक्लियस है वो मदर सेल के पास ही रहता है, ठीक है। कुछ समय के बाद जो बड होता है वो इनलार्ज होना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि साइज में बड़ा हो जाता है और eventually cut off from the mother by partition wall. यहाँ यानी कि जो मदर सेल के अंदर जो पार्टीशन वॉल होती है उसके द्वारा अलग हो जाता है मदर सेल से, ठीक है। एक चीज़ और आपको ध्यान में रखनी है यहाँ पे कि size of the bud is always smaller than the mother cell, यानी कि जो बड का साइज होता है वो मदर सेल से हमेशा छोटा ही रहता है। लेकिन आफ्टर मैचुरेशन जो बड होता है वो सेपरेट हो जाता है उसकी मदर सेल से और एक कॉन्वेक्स सा स्कार जो होता है सरफेस पे वो रह जाता है, जिसे बड स्कार कहा जाता है, ठीक है। स्कार मीन्स क्या होता है? निशान, ठीक है। तो बड स्कार रह जाता है मदर सेल पे और ये सिमिलर स्कार जो है वो कॉन, कॉन्वेक्स सरफेस रह जाती है बड की वॉल पे भी आफ्टर बर्थ स्कार, जिसे बर्थ स्कार के नाम से जाना जाता है। यानी कि अगर आप देखें तो कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है मदर सेल का और यहाँ पे बड अटैच्ड होता है। तो आप चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो इस केस में थोड़ा सा एक्सेप्शन आपको देखना, देखने को मिलेगा बडिंग के केस में। वो क्या होता है कि कभी-कभी क्या होता है कि सेल डिवीजन जो है वो इतनी रैपिड होती है किसी भी स्पीशीज़ में, चाहे वो saccharomyces हो या, या फिर कोई अदर स्पीशीज़, ये इतनी ज़्यादा रैपिड होती है डिवीजन कि लार्ज नंबर ऑफ बर्ड्स जो होते हैं वो डेवलप हो जाते हैं सेम मदर सेल से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, डिटैचमेंट यहाँ पे हो ही नहीं पाती और बर्ड अटैच ही रहते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि एक ब्रांच सा जो सॉरी अनब्रांच्ड सा चेन लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है कुछ इस टाइप का, ठीक है। जब, जब हमने प्रीवियस वीडियो में जब हमने saccharomyces का स्ट्रक्चर पढ़ा था, वेजिटेटिव स्ट्रक्चर, तो वहाँ पर हमने इसके बारे में ऑलरेडी बात की थी। जो हमने एक टर्म पढ़ा था वहाँ पे वो था स्यूडोमाइसीलियम, ठीक है। स्यूडो मीन्स होता है फॉल्स और माइसीलियम मीन्स होता है जो बॉडी होती है फंगस की, ठीक। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जब डिवीजन बहुत ज़्यादा रैपिड होती है किसी भी सेल के अंदर, बेसिकली फंगस की जब हम यहाँ पे बात करें saccharomyces की, तो काफ़ी ज़्यादा रैपिड डिवीजन के कारण ये जो सेल होते हैं, बर्ड्स होते हैं, वो डिटैच नहीं हो पाते और एक दूसरे से अटैच्ड ही रहते हैं। तो ये कुछ इस टाइप का माइसीलियम जनरेट करते हैं, ठीक है। और ये जो माइसीलियम है इसे क्या कहा जाता है, स्यूडो माइसीलियम, क्योंकि कुछ समय के बाद ये सारे एक दूसरे से डिटैच हो जाते हैं और फिर चल के एक सिंगल मैच्योर्ड saccharomyces को जन्म देते हैं, ठीक है। तो ये जो टर्म हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं स्यूडो माइसीलियम मीन्स होता है फॉल्स माइसीलियम, ठीक है। तो ये तो बेसिक कॉन्सेप्ट था बर्डिंग से रिलेटेड जो आपको पता होना चाहिए। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। चलिए अब अब बात करते हैं हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन saccharomyces. तो ये जो प्रोसेस होता है दोस्तों, जो एसेक्सुअल प्रोसेस होता है saccharomyces के अंदर, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं वीडियो के फर्स्ट पार्ट में ही कि ये जो कंडीशन जो होती है ये तभी होती है जब अनफेवरेबल कंडीशंस आती हैं। जनरली जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है वो तब होती है जब फेवरेबल कंडीशंस पाए जाते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म के पास। लेकिन एसेक्सुअल और सेक्सुअल टाइप की जो रिप्रोडक्शन है ये तब होती है जब अनफेवरेबल कंडीशन होती है किसी भी ऑर्गेनिज्म के पास, ठीक है। तो चलिए देखते हैं ये प्रोसेस जो है वो किस तरीके से आगे प्रोसीड होता है। तो जब भी अनफेवरेबल कंडीशन आती है saccharomyces के बाद पास, तो इसके पास क्या होता है, एक थिक वॉल्ड स्पोर ये अपने किनारे जनरेट कर लेते हैं और इनकी जो सेल वॉल है वो काफ़ी ज़्यादा थिक हो जाती है, ठीक है। तो ये जो है वो सबसे पहला सबसे पहला स्टेप होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। और ये जो formation of thick wall spore होते हैं इन्हें हम क्या टर्म देते हैं, एंडोस्पोर, ठीक है। अगर आपसे कहा जाए कि ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन saccharomyces में किसकी हेल्प से होती है, तो आप एक टर्म यूज कर सकते हैं यहाँ पे एंडोस्पोर्स के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट प्रोसेस में क्या होता है कि during the process of nucleus division, यहाँ पे जो न्यूक्लियस की डिवीजन है अभी माइटोटिक डिवीजन ही देखने को मिलती है यहाँ पे, ठीक है। और जिसके बाद चार न्यूक्लियाई, चार जो न्यूक्लियस होते हैं वो जन्म लेते हैं। तो सिंगल यहाँ पे हम जो न्यूक्लियाई के लिए टर्म है वो न्यूक्लियस कहते हैं और कई सारे होते हैं तो न्यूक्लियाई जो टर्म है वो यूज़ किया जाता है प्लूरल फॉर्म में। तो ये भी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ जो सिंगल न्यूक्लियस होता है वो चार न्यूक्लियाई में डिवाइड हो जाता है। उसके बाद जो प्रोटोप्लाज्म होता है, सॉरी प्रोटोप्लास्ट, जो प्रोटोप्लास्ट है वो फोर यूनिट्स में डिवाइड हो जाते हैं, जैसे कि न्यूक्लियस डिवाइड हुआ था, ठीक है। और ईच जो न्यूक्लियस होता है उसके बाद फोर टाइप के जो एंडोस्पर्म बनते हैं, यानी कि फोर टाइप, एक जो न्यूक्लियस है वो यहाँ पे देखिए स्क्रीन पे, एक जो न्यूक्लियस है वो चार टाइप्स के जो न्यूक्लियसेस हैं उनको बनाता है और यही आगे चल करके एक एंडोस्पर्म के रूप में जन्म लेते हैं, ठीक है। तो अभी जब उनके पास फेवरेबल कंडीशन नहीं होती तो वो इंटरनली वो डिवाइड करते रहते हैं। चार न्यूक्लियस के बाद उनके पास चार प्रोटोप्लास्ट होते हैं और उसके बाद जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आती है ये एंडोस्पर्म्स होते हैं वो बडिंग के रूप में इमर्ज करते हैं और ग्रो, इनकी ग्रोथ जो है मतलब ये मैच्योरिटी स्टेज तक पहुँचते हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है कि ये जो प्रोसेस था ये तब स्टार्ट हुआ था जबकि फिर फेवरेबल कंडीशन नहीं थी, तब न्यूक्लियस डिवाइड होना स्टार्ट हुआ था। लेकिन ये प्रोसेस आगे चलता है तब, यानी कि जब फेवरेबल कंडीशन आ जाती है तो ही एंडोस्पर्म जर्मिनेट करते हैं, ठीक है। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है।
तो ये जो अपनी स्क्रीन पे आप इमेज देख रहे हैं, ये है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन saccharomyces और यहाँ पे आप बडिंग लाइक इमेज यहाँ पे भी देखेंगे। और इस प्रोसेस में क्या होता है कि ये जो बडिंग के बाद ये जो आप छोटे छोटे यहाँ पे सर्कुलर इमेजेस देख रहे हैं, ये एंडोस्पोर के रूप में आगे चलकर एक मैच्योर्ड saccharomyces के रूप में डेवलप कर जाता है। तो दोस्तों ये तो थे बेसिक कॉन्सेप्ट और जो नेक्स्ट वीडियो होगी हमारी पार्ट थ्री, उसमें हम बात करेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन saccharomyces और इसके साथ साथ हम बात करेंगे various types of life cycle जो कि saccharomyces के अंदर पाई जाती है। तो दोस्तों अगर आप हमारी ये वीडियो देख रहे हैं और हम, आप हमारी पार्ट थ्री जो वीडियो है उसे भी देखना चाहते हैं TGT biology के अंतर्गत, तो हमारे youtube channel target TET को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आई होप आपने यहाँ से बहुत सारी कॉन्सेप्चुअल चीज़ें थी जो जिन्हें सीखा होगा और हमारी आने वाली वीडियो वो और भी ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल होगी। और अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.